Welcome welcome to our study channel move on study. तो चलिए मैं आप लोग के साथ फिजिक्स का क्वेश्चन लेके आऊँ जो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाले है आप लोग का सहायक आचार्य प्रतियोगिता परीक्षा के लिए। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए मैं स्टार्ट करता हूँ। First of all question is now the number of electrons for one coulomb of charge is. तो फ्रेंड्स आप लोग पढ़े होंगे क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज का फॉर्मूला क्या होता है, क्यू इक्वल टू एन ही होता है। क्लियर है। अब यहाँ पे बोल रहा है इलेक्ट्रॉन ऑफ वन कूलम्ब, तो इलेक्ट्रॉन अगर निकालिएगा ना तो सिंपल वे में आप लोग देखिए एक इलेक्ट्रॉन इक्वल टू कितना, तो one point six into ten to power minus nineteen coulomb होता है। क्लियर है। तो आप लोग जब एन निकालिएगा तो वन बाय ई कीजिएगा, तो आप लोग इसके अकॉर्डिंग अगर सॉल्व करते हैं तो सिंपल वे में देखिए आप लोग को जो फॉर्मूला आएगा देखिए यानी one point six into ten to power minus nineteen आएगा। अब इससे अगर आप लोग सॉल्यूशन कीजिएगा तो आप लोग का राइट आंसर आएगा one point six two five into ten to power eighteen आएगा। ठीक है, ये आप लोग का कूलम्ब आएगा, तो यानी कि right answer option number A आएगा। क्लियर है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या लिखा है, three capacitor each of capacity are added in series connection then the equivalent capacitance is. तो सबसे पहले फ्रेंड्स आप लोग को मैं बताता हूँ कैपेसिटेंस का फार्मूला सी इक्वल टू होता है क्यू बाई वी होता है। क्लियर है। अब इसका जो फार्मूला होता है ऐसा यूनिट होता है उसे हम लोग बोलते हैं फैराड बोलते हैं। ये आप लोग का क्वेश्चन आ सकता है। क्लियर है। चलिए अब मैं क्वेश्चन की ओर मुड़ता हूँ। क्या लिख रहा है, three capacitor are of capacity three C and added in a series connection. तो फ्रेंड्स आप लोगों को सीरीज कनेक्शन में ऐड करना है। तो देखिए आप लोग को मैं फार्मूला बताता हूँ, one by C S equal to formula लिखिएगा one by C one plus one by C two plus one by C three करना है। क्लियर है। तो होपफुली फ्रेंड्स आप लोग को इस पर फार्मूला पे आप लोग यूज कीजिएगा, यानी one by C plus one by C plus one by C. तो ये आप लोग को जो गॉट होगा one by sorry three by C होगा। क्लियर है। अब ऑलरेडी आप लोग को निकालना था क्या, सी एस निकालना था, तो सी एस निकालना तो इसका इन्वर्स कर देंगे यानी कि सी बाई थ्री आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर देखा जाए तो ऑप्शन नंबर थर्ड आ जाएगा यानी कि सी बाई थ्री। और आप लोग फॉर्मूला भी देख लेंगे। क्लियर है। And next question, if a hollow spherical conductor be charge positively then the electric potential inside it will be. तो देखिए हॉलो स्फेरिकल जो होता है उसमें अगर आप लोग निकालते हैं, देखिए इसमें अगर आप लोग निकालिएगा तो इसमें आप लोग का जो बोल रहा है ना इलेक्ट्रिक पोटेंशियल कितना होगा, तो देखिए इसमें जो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल होगा वो पॉजिटिव एंड नॉन यूनिफॉर्म होगा। फ्रेंड्स क्या होगा, पॉजिटिव एंड नॉन यूनिफॉर्म होगा। क्लियर है। लेकिन वही अगर इनसाइड में केवल डायरेक्टली उसका answer positive and non uniform होगा। And very next question is now the V I graph for a conductor makes an angle theta with V axis. Here V denotes the voltage and I denotes the current. The resistance of conductor is given by. तो फ्रेंड्स आप लोग को ओम्स लॉ के अकॉर्डिंग ये चल रहा है। क्लियर है। तो देखिए आप लोग को V by I के बोल रहा, तो ऑलरेडी आप लोग देखिए निकाल सकते हैं V by I किसका फॉर्मूला होता है, tan थीटा का होता है। तो ऑलरेडी आप लोग tan थीटा यूज कर सकते हैं, तो ऑप्शन नंबर थर्ड होगा। क्लियर है।
And very next question is now, देखिए आप लोगों का किरचॉफ्स लॉ के बारे में बोल रहा, जो आप लोगों का syllabus में पूरा दिया हुआ है। The equation summation E equal to E, देखिए आप लोगों का I R लिख रहा है, क्लियर है, एप्लीकेबल इन विच लॉ। तो फ्रेंड्स अगर आप लोग किरचॉफ्स का जंक्शन रूल पढ़े होंगे, यानी जो सेकंड रूल बोल रहा है उससे अगर आप पढ़े होंगे तो इसमें डायरेक्टली सिंपल वे में यही कंसेप्ट आता है, क्लियर है। तो इसका right answer option number B होगा, क्लियर है, यानी किरचॉफ्स जंक्शन रूल आएगा, क्लियर है। And very next question is now, और आप लोग को मैं बताता हूँ किरचॉफ्स फर्स्ट लॉ को बोलते हैं फ्रेंड्स लूप लॉ, क्या बोलते हैं, लूप लॉ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग चलते हैं, क्या लिख रहा, देखिए आप लोग को सॉल्व खुद से करना है, ये न्यूमेरिकल मैं अभी एग्जिट करता हूँ। Next question, identify the condition under which the force acting on a charge moving through a uniform magnetic field is maximum, maximum. तो देखिए मैग्नेटिक फील्ड आप लोग को मैक्सिमम बोल रहा, तो फ्रेंड्स आप लोग को स्केलर क्वांटिटी में मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला आप लोग जानते होंगे, ऑलरेडी जानते होंगे, क्या होता है, एम बी साइन थीटा होता है, क्या होता है, एम बी साइन थीटा होता है, ठीक है। तो देखिए साइन थीटा का वैल्यू मैक्सिमम आपका कब होता है, नाइन्टी डिग्री पे होता है, कितना पे होता है फ्रेंड्स, नाइन्टी डिग्री पे होता है, ठीक है। तो आप लोग को ऑल आंसर क्या आ जाएगा, नाइन्टी डिग्री, क्लियर है। And very next question is now. तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव ऑन करते हैं, क्या लिख रहा है देखिए, मैं अभी न्यूमेरिकल को एक्सेप्ट कर रहा हूँ, ठीक है, एग्जिट कर रहा हूँ। देखिए next question, a moving coil galvanometer can be converted into an ammeter. तो फ्रेंड्स देखिए गैल्वेनोमीटर को अगर हम लोग आमीटर में बदलना चाहते हैं या कन्वर्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा, इसका एक कंडीशन होता है। इसमें फ्रेंड्स आप लोग को देखो इसका जो शंट होता है, shunt resistance of a small value in parallel, यानी इसका right answer option number B होगा। सिंपल में आप लोग याद रखिएगा, अगर आप लोग को इसे आमीटर में बदलना पड़ेगा ना, जैसे पैरेलल में बदलना पड़ेगा, क्लियर है, और इसका रेजिस्टेंस को भी स्लो लो करना पड़ता है। And very next question, the angle of dip at the poles and equator respectively. तो फ्रेंड्स अगर आप लोग एंगल ऑफ डिप निकालते हैं, क्लियर है, at poles and equator respectively, तो पोल पे जो सबसे पहले होता है एंगल ऑफ डिप वो होता है नाइन्टी डिग्री, क्लियर है। और वही बात करते हैं इक्वेटर पे, तो इक्वेटर पे तो ऑलरेडी आप लोग पढ़े होंगे जीरो डिग्री होता है, तो ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट आंसर हो गया, क्लियर है। तो एंगल ऑफ डिप कितना होता है फ्रेंड्स, पोल्स पे नाइन्टी डिग्री होता है और इक्वेटर पे कितना होता है, जीरो डिग्री होता है, क्लियर है। And very next question is now, whenever the magnetic flux link with an electric circuit changes, an EMF is introduced in the circuit, this is called. देखिए आप लोग के ईएमएफ से रिलेटेड क्वेश्चन बोल रहा, तो देखिए जो ईएमएफ जो सॉरी मैग्नेटिक फ्लक्स जो ईएमएफ को, को इंट्रोड्यूस करता है उसे हम लोग बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन बोलते हैं फ्रेंड्स, क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन कहते हैं। तो राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए होगा, क्लियर है। एंड वेरी नेक्स्ट क्वेश्चन, तो फ्रेंड्स हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के मूव ऑन करते हैं, देखते हैं क्या लिख रहा है ये। तो देखिए क्या लिख रहा है, the peak value of an alternating current following through a resistor is given by. तो आप लोग का जो पीक वैल्यू होता है, तो देखिए इसको बोलते हैं आई नॉट, क्लियर है। तो आई नॉट का जो वैल्यू होगा आप लोग का ई not by are होगा, क्या होगा friend, E not by R होगा। तो इस फार्मूला के अकॉर्डिंग आप लोग बना सकते हैं, क्लियर है। तो चलिए नेक्स्ट, वैसे इसका रूट टू के अकॉर्डिंग वैल्यू भी होता है, क्लियर है। तो इसका राइट आंसर अगर देखा है तो ऑप्शन नंबर ए हो गया, क्या हो गया फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर ए हो गया। नहीं तो फ्रेंड्स आप लोग पढ़े होंगे, देखिए I R M S का वैल्यू क्या होता है, यानी आई रूट मीन स्क्वायर का वैल्यू होता है I naught by root two, clear है। ये फार्मूला के कंसेप्ट भी आप लोग यूज कर सकते थे इसके लिए, क्लियर है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए हम मूव ऑन करते हैं। Energy dissipates in LCR circuit is, तो देखिए एनर्जी जो डिसिपेट्स करता है वो आर में करता है। किसमें करता है फ्रेंड्स? आर में करता है। इसमें याद रखिएगा एलसीआर सर्किट में कहाँ पे करता है? वो आर में करता है। अब देखिए क्या लिख रहा है, a transformer is employed to, तो ट्रांसफार्मर जो होता है वो उसका जो एम्प्लॉयड जो होता है वो obtain a suitable AC voltage, यानी उसका यूज करते हैं ना हम लोग सूटेबल वोल्टेज के लिए, एसी वोल्टेज के लिए करते हैं। क्लियर है। और इसके भी दो प्रकार होते हैं, एक होता है स्टेप अप और एक होता है स्टेप डाउन होता है। आप लोग ऑलरेडी पढ़े होंगे, एक होता है स्टेप अप, एक स्टेप डाउन होता है। अप जो होता है फ्रेंड्स वो लो वोल्टेज को हाई में बदलता है और डाउन जो होता है वो डाउन सॉरी डाउन जो होता है वो हाई वोल्टेज को लो में बदलने का वर्क करते हैं। क्लियर है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव ऑन करते हैं। क्या लिख रहा है देखिए, what is the velocity of electromagnetic wave in the free space. तो ऑलरेडी आप लोग पढ़े होंगे, देखिए सी का जो फॉर्मूला होता है अंडर रूट देखिए one by epsilon naught into permeability होता है। क्लियर है। अब इसे अगर सॉल्व करते हैं तो इसका वैल्यू आएगा three into ten to power eight आएगा मीटर पर सेकेंड। तो ऑप्शन के according option number B is the right answer. Clear है। And next question, which of the following is used in investigate the structure of the solid. तो देखिए फ्रेंड्स ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखा जाए तो एक गामा रे लिख रहा है, एक इंफ्रारेड लिख रहा है, एक एक्सरे लिख रहा है और एक कॉस्मिक रे रहा है। तो इसमें हम लोग जो इन्वेस्टिगेट का जो इन्वेस्टिगेट जो स्ट्रक्चर को यूज करते हैं तो एक्सरे का करते हैं। किसका फ्रेंड्स करते हैं? एक्सरे का। क्लियर है। अब मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ एक्सरे का जो खोज किया था रॉन्टजन ने किया था। क्लियर है। और गामा रे का जो खोज किया था वो बैकुरल किया था। क्लियर है। और इंफ्रारेड तो आप लोग जानते ही होंगे, है ना। चलिए next question, the angle of incidence corresponding to an angle of refraction is 90 degree is called. तो देखिए एंगल, देखिए ऑलरेडी आप लोग पढ़े होंगे, ये कंसेप्ट आप लोग को पता होगा। क्लियर है। तो इसमें जो 90 डिग्री को क्रॉसिंग जो करता है यहाँ पर, तो इसको हम बोलते हैं क्रिटिकल एंगल। तो एंगल क्या होगा? क्रिटिकल एंगल होगा। क्लियर है। और इसका जो वैल्यू होता है देखिए म्यू इक्वल टू कर सकते हैं वन बाय साइन सी, इस पर नॉमिनल भी आप लोग को आ सकता है। क्लियर है। और इसमें जो वैल्यू होता है कितना डिग्री होता है? क्रिटिकल एंगल बोलते हैं, 90 डिग्री का अगर इक्वल होता है तो। ठीक है। And very next question is now, lens formula is given by. तो लेंस फार्मूला जो फार्मूला होता है मैं आप लोगों को बताता हूँ, one by F equal to one by V minus one by U होता है। क्लियर है। जहाँ फ्रेंड्स आप लोग का फोकल लेंथ है, यू क्या होता है आप लोग का इमेज डिस्टेंस होता है, और सॉरी we होता है इमेज डिस्टेंस और, और यू जो होता है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस होता है। क्लियर है। और इसमें आप लोग ये भी याद रखें यू जो होता है आप लोग हमेशा माइनस में होता है। क्लियर है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या लिख रहा है, if any number of thin lens in connect to a focal lens by F one, F two and F three, then effective focal length. तो फ्रेंड्स आप लोग को ऑलरेडी इसको क्या कीजिएगा, केवल सम कर दीजिएगा। क्या कीजिएगा, सम कर दीजिएगा। क्लियर है। तो चलिए फ्रेंड्स मैं आप लोग को आगे की ओर लेके चलता हूँ। तो इसका राइट आंसर क्या होगा मैं आप लोग को भी डिस्कस कर दिया हूँ। क्या होगा, one by F equal to देखिए one by F one plus one by F two होगा। क्लियर है। इसी के अकॉर्डिंग आप लोग बना लीजिएगा इसको। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या लिख रहा, the angle of deviation depends on the. तो देखिए एंगल ऑफ डेविएशन जो डिपेंड्स करता है वो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन पे डिपेंड्स करता है, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन पे डिपेंड्स करता है। क्लियर है।
And very next question is now. तो देखिए क्या लिख रहा है, a double slit interference experiment is carried out in air and entire arrangement is dipped in water, the fringe width is, तो उसमें जो होता है वो आप लोग का डिक्रीज करता है। क्या होता है फ्रेंड्स, डिक्रीज करता है। आप लोग पढ़े होंगे यंग डबल स्लाइट मेथड के अकॉर्डिंग। क्लियर है। And next question, the wave front due to source situated at infinitely is. देखिए आप लोग को इसमें तीन कंसेप्ट में बताता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। एक होता है फ्रेंड्स फिनाइट डिस्टेंस के लिए, देखिए अगर एक फिनाइट डिस्टेंस के लिए बोले, देखिए मैं कंसेप्ट ले देता हूँ। एक होता है फिनाइट डिस्टेंस के लिए बोलता है, एक इट होता है इन्फिनाइट होता है, ठीक है। एक होता है फिनाइट, एक होता है इन्फिनाइट होता है, और एक होता है लीनियर के लिए। मैं तीनों कंसेप्ट को मैं बता देता हूँ अभी, ठीक है। तो फिनाइट जो होता है वह स्फेरिकल होता है। क्या होता है फ्रेंड्स, स्फेरिकल होता है। और इनफिनाइट जो होता है वह प्लेन के लिए होता है, प्लेन के लिए होता है, ध्यान से सुनिएगा। इनफिनाइट जो होता है वह प्लेन के लिए होता है और फिनाइट जो होता है वह स्फेरिकल के लिए होता है, क्लियर है। और लीनियर जो होता है वह सिलेंड्रिकल और सर्कुलर दोनों के लिए होता है, क्लियर है। तो आप लोग क्वेश्चन के अकॉर्डिंग चलिए। अब क्या बोल रहा है देखिए, the wave front due to source situated in infinite. देखिए इनफिनाइट बोल रहा, तो मैं अभी आप लोगों को बताया इनफिनाइट को आप लोग याद क्या कीजिएगा, प्लेनर। क्या बोलिएगा, प्लेनर, क्लियर है। और वही फिनाइट बोलता तो स्फेरिकल होता है, क्लियर है। और वही फ्रेंड्स सर्कुलर या फिर सिलेंड्रिकल के लिए हम लोग क्या लिखते हैं, लीनियर बोलते हैं। ये आप लोगों को मैं एक में चार बताने का प्रयास किया हूँ। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या लिख रहा, the phenomenon of interface interference is based on. तो देखिए इंटरफेरेंस आप लोग पढ़े होंगे, when two waves are meet together redistribution of energy takes place, this phenomenon is called as interference. तो फ्रेंड्स इसमें अकॉर्डिंग देखा जाए तो ये जो रूल होता है कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी पे डिपेंड करता है, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी पे डिपेंड्स करता है। इसी का एग्जांपल आप बहुत सारे देखे होंगे जो, जो शाइनिंग करता है, क्लियर है। And next question, the charge sorry जो सॉफ्ट बबल जो शाइनिंग करता है वो भी इसी का एग्जाम्पल होता है, क्लियर है, इंटरफेरेंस का। Next question, the charge of a photo electron is. तो फ्रेंड्स इसका आप लोगों को चार्ज कमेंट बॉक्स में लिखना कितना होता है, क्लियर है। And next question, the strength of photo electric current depends upon. तो देखिए ये जो डिपेंड्स करता है वह इंटेंसिटी पे डिपेंड करता है, यानी इंटेंसिटी ऑफ इंसिडेंस रेडिएशन पे ये डिपेंड्स करता है। And next question, de Broglie wavelength of a body of mass m and kinetic energy E is given by. तो अगर आप लोग डी ब्रोगली वेव इक्वेशन पढ़े होंगे तो लैम्डा इक्वल टू क्या लिखते हैं फ्रेंड्स, एच बाय एम भी लिखते हैं, एच बाय एम भी लिखते हैं, क्लियर है। अब इससे अगर आप लोग पूरा अगर सॉल्यूशन करते हैं तो इसका जो आएगा H into under root two M E आता है, ठीक है। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग वन आ गया आंसर, ठीक है। जहां एच आपका प्लैंक कॉन्स्टेंट होता है फ्रेंड्स, ये भी आप लोग याद रखिएगा, जिसका वैल्यू होता है six point six two six into ten to power minus thirty four J S यानी जूल सेकेंड होता है। ये इंपॉर्टेंस मैं आप लोग को बता रहा हूँ पूरा। And next question, Rutherford experiment suggested that the size of the nucleus is about. तो फ्रेंड्स रदरफोर्ड ने जो आप लोग का सजेस्ट किया था साइज ऑफ न्यूक्लियस का, तो उन्होंने बोला था एक फर्मी के बराबर बोला था। क्या बोला था, एक फर्मी, यानी कि एक फर्मी इक्वल टू कितना होता है, ten to power minus fifteen metre होता है, क्लियर है। तो ten to power minus fifteen metre से बोला था, ten to power minus fourteen metre के बारे में बोला था, क्लियर है। And next question, तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। Which of the following spectral series falls within the visible range of electromagnetic radiation. तो देखिए मैं आप लोगों को इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के बारे में डिस्कस कर देता हूँ। सबसे पहले फ्रेंड्स होता है क्लाइमन सीरीज, फिर होता है बल्मर सीरीज, एक होता है पश्चन सीरीज, फिर होता है ब्रैकेट सीरीज, एक होता है पीफंड सीरीज, ठीक है। तो फ्रेंड्स आप लोगों को मैं बताता हूँ, लाइमन सीरीज जो करता है वह यूवी को शो करता है, क्लियर है। और बल्मर जो सीरीज होता है वो विजिबल को शो करता है। बाकी ये जो तीनों हो गए यानी पाश्चन सीरीज, ब्रैकेट सीरीज और पीफंड सीरीज, ये इंफ्रा रे को शो करता है। किसको करता है? इंफ्रा रे को, क्लियर है। तो अब आप लोग क्वेश्चन को ध्यान से फोकस कीजिए, क्या लिख रहा है? विजिबल रेंज। तो विजिबल रेंज के लिए ऑप्शन क्या रहा? ऑप्शन नंबर बी, यानी कि देखिए बी, बी फोर क्या था? बल्मर सीरीज। तो option number B is the right answer. And next question, the radioactive nucleus emits a beta particle, the parents and daughter nuclei are. तो काफ़ी इजीएस्ट क्वेश्चन मैं बोलूँगा। देखिए radioactive nucleus emits a beta particle, तो जब भी बीटा पार्टिकल्स निकालेगा, क्लियर है, तो उसका पेरेंट्स एंड डॉटर जो न्यूक्लियाई होगा वह आइसोबार होगा। क्या होगा फ्रेंड्स? आइसोबार होगा। अब देखिए आप लोगों को सबसे पहले जानना पड़ेगा आइसोबार क्या होता है। देखिए आइसोबार वैसे स्पीसीज को कहते हैं जिसका एटॉमिक मास, ध्यान से सुनिएगा, जिसका एटॉमिक मास यानी कि ए बोलते हैं ना, हाँ, एटॉमिक मास क्या होता है? सेम होता है, क्लियर है, लेकिन एटॉमिक नंबर डिफरेंस होता है, उसे हम लोग बोलते हैं आइसोबार। तो यही आप लोग का इसमें क्वेश्चन बोल रहा था, क्लियर है। And next question is now, देखिए क्वेश्चन काफी तगड़ा आ चुका है आप लोग के बीच। The radius of a spherical nucleus as measured by electron scattering is 3.6 fm. What is the mass number of the nucleus most likely to be? तो फ्रेंड्स इसे आप लोग सॉल्व करेंगे, फॉर्मूला बेस्ड है ये। नेक्स्ट इन रिवर्स बाइजिंग, तो रिवर्स बाइजिंग जो होता है उसमें आप लोग ध्यान रखिएगा पोटेंशियल बैरियर जो होता है अक्रॉस जंक्शन इंक्रीज करता है, यानी कि जो पोटेंशियल जो बैरियर होता है वो अक्रॉस जंक्शन इंक्रीजेस करता है। ये, ये आप लोग का होता है आंसर, ठीक है। एंड नेक्स्ट टू ऑब्टेन, क्या लिख रहा है फ्रेंड्स देखिए, to obtain P type silicon semiconductor we need to dope pure silicon with. तो देखिए जब भी हम लोग पी टाइप सेमीकंडक्टर को निकालते हैं, तो पी टाइप सेमीकंडक्टर को निकालते हैं फ्रेंड्स, तो आप लोग को हमेशा याद रखिए उसमें जो डोपिंग जो हम लोग करते हैं, यानी कि देखिए जो डोपिंग हम लोग करते हैं पी टाइप सेमीकंडक्टर में, हमेशा वहाँ पे करते हैं यानी कि एल्यूमिनियम का करेंगे। किसका करेंगे फ्रेंड्स? एल्यूमिनियम का करेंगे, क्लियर है, क्योंकि ये ट्राइवैलेंट होता है। क्या होता है ये? ट्राइवैलेंट होता है, यानी जो भी ट्राइवैलेंट होगा, चाहे वो एल्यूमिनियम हो चाहे बोरोन हो, ये तीनों का हम लोग यूज कर सकते हैं, क्लियर है। एल्यूमिनियम बोरोन का हम लोग यूज कर सकते हैं, बल गा इंटल यानी गैलियम का भी हम लोग यूज कर सकते हैं। ये होता है रूल आप लोग का पी टाइप सेमीकंडक्टर के लिए, क्लियर है। अब वही अगर एन टाइप बोलता ना तो उसमें पेंटागन का यूज करते हैं, क्लियर है। And next question, in semiconductor which are the responsible for conduction. तो देखिए कंडक्शन का जो रिस्पॉन्सिबल होता है वो होता है फ्रेंड्स इलेक्ट्रॉन एंड होल्स होता है, इलेक्ट्रॉन एंड होल्स होता है। देखिए पी टाइप जो होता है उसमें फ्रेंड्स आप लोग का होल होता है, क्या होता है ये? Number of holes is greater than number of electron in P type semiconductor. वही बात करते हैं एन टाइप सेमीकंडक्टर, तो फ्रेंड्स इसमें इलेक्ट्रॉन जो होता है ना वो होल्स के कंपेरिजन में एन टाइप सेमीकंडक्टर में।
फ्रीक्वेंसी ऑफ करंट इज, तो देखिए आप लोग के बीच में बताता हूँ, एक होता है फुल वेव रेक्टिफायर, एक होता है हाफ वेव रेक्टिफायर। सबसे पहले आप लोग जानिए रेक्टिफायर क्या होता है। देखिए रेक्टिफायर क्या होता है, आप लोग कंसेप्ट पढ़े होंगे। Rectifier is a device which converts alternating current into DC current, तो ये होता है एक डिवाइस होता है, क्लियर है। अब इसके दो प्रकार होते हैं, एक होता है फुल वेव रेक्टिफायर, एक होता है हाफ वेव रेक्टिफायर। जो फुल जो होता है, देखिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, फुल जो होता है फ्रेंड्स, यानी कि देखिए अगर वो दोनों अगर देखिए वो दोनों अगर चेंजिंग कर देता है तो उसे बोलते हैं फुल वेव रेक्टिफायर। और हाफली क्या होता है, तो फ्रेंड्स देखिए इसका मैं कंसेप्ट आप लोगों को बता रहा हूँ। देखिए अगर हाफ वेव रेक्टिफायर बोलता है, देखिएगा ध्यान से सुनिएगा, अगर हाफ वेव रेक्टिफायर बोलता है तो उसमें क्या होता है आप लोग सुनिएगा, ये एक ऐसा डिवाइस होता है जो only one half AC into DC को चेंज करता है, ठीक है, यानी only one half of AC into DC को अगर चेंज करता है तो उसे बोलते हैं हाफ वेव रेक्टिफायर बोलते हैं, क्लियर है। और वही फ्रेंड्स अगर फुल वेव रेक्टिफायर बोलता है तो पूरा का पूरा वो चेंज कर देता है, यानी कि देखिए फुल वेव रेक्टिफायर क्या होता है ना, the device which completely converts AC to DC is called full wave rectifier. जैसे एग्जांपल मैं आप लोग को बताता हूँ, देखिए इस टाइप से फुल वेव रेक्टिफायर का ये इमेज रहेगा, देखिए आप लोग को इस टाइप से बना सकते हैं, इसका इस टाइप से आप लोग कर सकते हैं, क्लियर है। और ये जो होगा देखिए पॉजिटिव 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 इस टाइप से ये शो करेगा, क्लियर है। तो ये होता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव ऑन करते हैं। चलिए हाँ एक चीज मेन और सॉरी एक मिनट और मैं आप लोग बताता हूँ, जब भी फुल वेव रेक्टिफायर होगा फ्रेंड्स, अगर फुल वेव रेक्टिफायर है तो अगर फ्रीक्वेंसी भी है, देखिए ध्यान से सुनिएगा, अगर फ्रीक्वेंसी भी है तो पूरा चेंज हो जाएगा टू भी में, क्लियर है। और हाफ वेव रेक्टिफायर में भी है तो भी ही रहेगा, तो इसका राइट आंसर होना चाहिए था टू भी, तो ऑप्शन तो दिया है लेकिन यही होना चाहिए, ठीक है, इसका राइट आंसर भी होगा। And next question is now, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं आप लोग। तो फ्रेंड्स ये हमारा था थर्टी फाइव क्वेश्चन, होपफुली आप लोग को समझ में आ रहा होगा। तो चलिए मैं कुछ और भी देखते ले रहा हूँ एमसीक्यू क्वेश्चन क्या क्या लिख रहा है। देखिए what is the electrostatics potential due to the electric dipole at the equatorial points. तो ध्यान आप लोग रखिएगा फ्रेंड्स, जब भी इक्वेटोरियल पॉइंट्स पे अगर आप लोग को बोलेगा, इक्वेटोरियल पॉइंट्स पे अगर आप लोग को बोलेगा इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, तो हमेशा जीरो होता है। क्या होता है फ्रेंड्स, जीरो होता है, क्लियर है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, तो syllabus बेस्ड है, देखिए ये आप लोगों का syllabus में नहीं है। देखिए where on the surface of earth is angle of dip is 90 degree. तो देखिए 90 डिग्री आप लोगों का कहाँ होता है, वो होता फ्रेंड्स पोल्स पे होता है। मैं आप लोगों को बताया था पोल्स में अगर वो बोलते हैं तो फ्रेंड्स इसमें होता है 90 डिग्री होता है। कितना डिग्री होता है ये, 90 डिग्री होता है एंगल ऑफ डिप। लेकिन वही इक्वेटर पे जो होता है वह जीरो डिग्री होता है, क्लियर है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या लिख रहा है आप लोग के बीच है, how does the power of convex lens vary if the incidence ray sorry incident red light is replaced by the violet ray. तो इसमें ग्रेटर होता है, ऑलरेडी आप लोग पढ़े होंगे। अब देखिए नेम द ई एम यानी electromagnetic radiation waves use to studying crystal structure of solid, तो एक्सरे होता है। क्या होता है फ्रेंड्स, एक्सरे। अब देखिए गेट का क्वेश्चन आ गया, तो नॉर गेट का आप लोग को क्या डायग्राम बनाना था, तो फ्रेंड्स आप लोग ये देख लीजिए, ठीक है। और आप लोग ये भी लिख सकते हैं यूनिवर्सल गेट की संख्या कितना होता है, कमेंट बॉक्स में आप लोग लिखेंगे।
देख लीजिए आप लोगों के सामने यही क्वेश्चन था। अब नेक्स्ट वीडियो में आता हूँ फ्रेंड्स, तो आप लोग के बीच और भी मैं क्वेश्चन लेके आऊँगा पूरा थर्टी, यानी कि नेक्स्ट वीडियो में आता तो पूरा मैं सिक्सटी क्वेश्चन लेके आऊँगा। क्लियर है? तो चलिए thank you so much, please subscribe my YouTube channel move on study. Thank you so much. Please comment box में कमेंट लिखिए कैसा आप लोगों को लगा। Thank you so much.